तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का जो आपका फ़ाइन आर्ट यानी कि ये जो पेंटिंग सब्जेक्ट है, हिंदी में जिसको आप चित्रकला विषय भी बोलते हैं, इसका एक इंपॉर्टेंट सैंपल क्वेश्चन पेपर इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और ये हमारा फ़ाइन आर्ट का दूसरा सैंपल पेपर का, जी हाँ बच्चों, सेकंड सैंपल पेपर का वीडियो होने वाला है। इससे पहले आपका फ़ाइन आर्ट का ही एक सैंपल पेपर का वीडियो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है, तो अभी तक आपने नहीं देखा है उस वीडियो को तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। आपका जो कल एग्ज़ाम होने वाला है ना, यानी कि 6 मार्च, जी हाँ बच्चों, 6 मार्च 2024 को जो आपका फ़ाइन आर्ट पेंटिंग का ये जो एग्ज़ाम होने वाला है, इसके अंदर आपको वो वाला वीडियो बहुत ज़्यादा मदद करेगा। और साथ ही साथ ये सैंपल पेपर भी कल के पेपर में आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा, तो पूरा वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहें तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा बच्चों। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो क्या कर रहे हैं आप, सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही यूनिक सब्जेक्ट्स के वीडियोस भी हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। साथ ही साथ जो हमारे नॉर्मल जो वीडियोस है, जैसे history, political, economics, Hindi, English, इनकी तो वीडियोस आती ही है सैंपल पेपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, लेकिन आपके डिमांड के ऊपर अदर सब्जेक्ट की वीडियोस भी हम लेकर के आते रहते हैं, जैसे फ़ाइन आर्ट हो गया, स्कल्पचर हो गया, अप्लाइड आर्ट हो गया, ग्राफिक्स हो गया, इन सब का भी सैंपल पेपर हमने आपके लिए अपलोड कर दिया है। तो ऐसी वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी या घंटा कुछ भी कह सकते हैं, उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे। ठीक है बच्चों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ है हमारा, सब्जेक्ट है फ़ाइन आर्ट पेंटिंग और हिंदी में ये आपका चित्रकला सिद्धांतिक करके पेपर आएगा। फ़ाइन आर्ट का जो पेपर होता है वो दो घंटे का होता है। अधिकतम अंक जो रहने वाले हैं वो तीस रहने वाले हैं, यानी कि तीस नंबर का आपका पेपर होगा बच्चों। बात करें अगर आपसे आपके बोर्ड के पेपर की, तो जो आपका बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन पेपर आता है वो कुछ इस तरह का आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक यूनिक सीरीज नंबर आपको देखने को मिलेगा, एक सेट नंबर आपको देखने को मिलेगा। और मोस्टली जो मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखे हैं फ़ाइन आर्ट के, वो सेट फोर करके आता है बच्चों। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने सेट फोर लिख दिया है। और इसके नीचे चले तो आपको एक कोड नंबर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अपने बोर्ड एग्जाम का रोल नंबर लिखना होता है। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपको आपका बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। और इसके नीचे चले तो यहाँ पर आपको सामान्य निर्देश बताया गया है, इंग्लिश में इसे जनरल इंस्ट्रक्शंस भी बोलते हैं। सामान्य निर्देश के अंदर बताया गया है कि जो आपका खंड क रहेगा यानी सेक्शन ए रहेगा, इसके अंदर सभी प्रश्नों का प्रयास आपको करना है, सारे क्वेश्चंस आपको अटेंड करने हैं और एक एक अंक के यानी वन मार्क्स के क्वेश्चंस यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। जो आपका खंड ख रहेगा इसके अंदर भी सभी क्वेश्चंस का उत्तर आपको देना है, सभी प्रश्नों को उत्तर देने हैं और यहाँ पर दो दो नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। जो आपका खंड ग यानी सेक्शन सी रहेगा इसके अंदर भी सारे क्वेश्चन आपको अटेंड करने हैं और यहाँ पर छः अंक के प्रश्न जो होते हैं वो आपसे पूछे जाएंगे सिक्स मार्क्स वाले, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें रही जो कल आपका पेपर होने वाला है छः मार्च 2024 को फाइन आर्ट का, उससे संबंधित। आशा करता हूँ कि ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चंस हमसे पूछे जा रहे हैं और कैसे हम उनका आंसर लिख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बच्चों। तो हम लोग आ गए हैं सेक्शन ए के अंदर, जिसको हिंदी में आप अनुभाग ए भी बोलते हैं। इसके अंदर मेनली हमसे एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि लघु शैली, जिसे आप इंग्लिश में मिनिएचर स्टाइल भी बोलते हैं, इसकी उत्पत्ति राजस्थान में कहाँ से हुई और इसने अपनी मौलिकता को अंतिम समय तक बनाए रखा। तो ये भैया यहाँ पर मेवाड़ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि मेवाड़ से आपका जो ये मिनिएचर स्टाइल है ये ओरिजिनेट हुआ था, ठीक है। लघु शैली की उत्पत्ति हुई थी मेवाड़ राजस्थान से। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि where did miniature style originated in Rajasthan and it maintained its originality till the last time. तो मेवाड़ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको बताना चाहूँगा। एक बात था जो मुझे आपके साथ शेयर करना था, वो ये है कि ये जो मैं आपको sample question paper number two करवा रहा हूँ पेंटिंग का इस वीडियो के अंदर, ये जो सैम्पल पेपर है ये लास्ट ईयर का cbse का सैम्पल पेपर है, ठीक है, जिसको cbse के द्वारा इंग्लिश मीडियम में जारी किया जाता है। ओके, तो मैंने क्या किया है उसको ही यहाँ पर हिंदी में अच्छे से ट्रांसलेट कर दिया है और एकदम अच्छे से डिज़ाइन करके आपको मैं समझा रहा हूँ बच्चों। इससे पहले जो मैंने sample paper number one upload किया है वो लेटेस्ट वाला सैम्पल पेपर है इस साल का 2024 के लिए, और ये लास्ट ईयर का पेपर है। तो अब आप बोलेंगे कि सर जी लास्ट ईयर का पेपर क्यों करवा रहे हो? तो मैंने यहाँ पर सिलेबस आपका मैच किया दोनों ईयर का, तो दोनों साल का सिलेबस बिल्कुल बराबर है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने क्वेश्चंस वगैरह मैच किए तो लगभग लगभग वैसे ही क्वेश्चंस है, इसीलिए मैं ये सैम्पल पेपर आपको करवा रहा हूँ। और लास्ट ईयर जो मैंने ये सैम्पल पेपर करवाया था ना बच्चों को, तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर जो करवाया आपने वही आया, सर जी ये क्वेश्चन आपने करवाया था, ये क्वेश्चन आया था सर पेपर में, ये क्वेश्चन आया था सर जी। तो मुझे लगा जब पिछले साल के बच्चों को फ़ायदा हुआ है तो इस साल के बच्चों को भी फ़ायदा हो सकता है, है कि नहीं। तो इसीलिए मैं ये वाला सैम्पल पेपर आपको करवा रहा हूँ। तो अगर आपको लेटेस्ट पैटर्न देखना है कि इस साल का पेपर मेरा आएगा कैसे, तो आप सैम्पल पेपर नंबर वन की वीडियो देख लीजिए, उसके क्वेश्चन आंसर्स तैयार कर लीजिए। और आग, अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने हैं कि हाँ भैया इंपॉर्टेंट देख लेता हूँ कि क्या पेपर में आ सकता है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि जो भी क्वेश्चन डिस्कस करूंगा ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपसे एक साल सीनियर जो स्टूडेंट है, है ना, आपके एक साल सीनियर जो भैया लोग पास होकर के अभी कॉलेज में पढ़ रहे हैं, उनको फ़ायदा मिला है तो आपको भी डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा, ऐसी संभावना है बच्चों, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और ये वाला sample paper मैं आपको करवा रहा हूँ। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या है कि बारह मासा की विषय वस्तु के साथ लघु चित्र पर आधारित है। किस पर आधारित है? तो बारह महीने पर आधारित है बच्चों। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि miniature paintings with subject matter of Baramasa are based on twelve months. तो थर्ड वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ी पेंटिंग मुख्य रूप से प्रभावित थी किस शैलियों के अंदर? स्कूल के उत्परिवर्तन के अंदर। तो मुगल और राजस्थानी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहाड़ी जो पेंटिंग्स है ना बच्चों, ये मुगल और राजस्थान से रिलेटेड है, ठीक है बच्चों, इस स्टाइल से रिलेटेड है ये। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि Pahari painting was mainly influence by mutation of which style और स्कूल। तो मुगल एंड राजस्थानी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या है कि painting falcon on bird rest के शीर्ष पर पाठ किस लिपि में लिखा गया है? तो देवनागरी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। ये वाला जो क्वेश्चन है इससे मिलता जुलता क्वेश्चन लास्ट ईयर का जो पेपर आया था ना उसके अंदर आया था बच्चों, ठीक है। और अभी जो मैंने पेपर करवाया है उसके अंदर भी इससे मिलता जुलता आपका क्वेश्चन आया था। तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिएगा कि फाल painting falcon on bird rest जो इसका शीर्ष है ये देवनागरी लिपि में लिखा गया है बच्चों, ठीक है। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि in which script is the text written on the top of the painting falcon on bird rest. तो देवनागरी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। पांचवा क्वेश्चन देखिए बच्चों यहाँ पर क्या है कि दारा शिकोह की बारात की संरचना व्यवस्था में सुंदर महिलाओं को कैसे रखा जाता है? तो हाथियों पर बैठे इस तरह से रखा जाता है दारा शिकोह की बारात संरचना व्यवस्था में, जो सुंदर महिलाएं होती हैं उनको, ठीक है। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा और ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस शैली में यानी कौन से स्टाइल में साइड लॉक महिलाओं की सुंदरता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है? तो किशनगढ़ ये जो शैली है, ये जो स्टाइल है, इसके अंदर साइड लॉक जो है बच्चों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है महिलाओं की सुंदरता को लेकर के, वुमेन्स की ब्यूटी को लेकर के, ठीक है। तो इस तरह से आपका थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि in which style Side lock are an important part of women's beauty. तो आपका किशनगढ़ स्टाइल करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है, इसी तरह की वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा बच्चों। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। और देखिए आपका बहुत ज़्यादा डिमांड आ रहा था और इतनी ज़्यादा डिमांड पर जब हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आपका भी एक फ़र्ज़ बनता है कि सर की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। तो आपका एक लाइक जो है ना बच्चों, ये हमें एक लाख करोड़ हज़ारों पता नहीं कितने गुना मोटिवेशन दे देता है। यूँ भी कह सकते हैं कि हमारा मोटिवेशन का लेवल धरती से चाँद, चाँद से मंगल ग्रह और मंगल ग्रह से वापस धरती पर आ जाता है। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा बच्चों, ठीक है। चलिए सातवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या है कि कबीर और रैदास पेंटिंग में किस प्रकार की रंग योजना है। तो एक रंग का यहाँ पर हमें जिक्र देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि what type of colour scheme is there in the painting Kabir and Raidas. तो आपका सेकंड वाला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि लघु चित्रकला से पहले पांडुलिपि पेंटिंग किस पर की जाती थी, ठीक है। तो जो पांडुलिपि की पेंटिंग होती थी वो ताड़ पत्र और ताड़ का जो पत्ता होता था उस पर की जाती थी। पांडुलिपि के बारे में तो आपको पता होगा जो हाथ से किया जाता है, है कि नहीं। तो लघु चित्रकला से पहले जो पांडुलिपि पेंटिंग हुआ करती थी बच्चों, वो ताड़ पत्र और ताड़ का जो पत्ता होता है ना उसके ऊपर की जाती थी। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा कि before miniature painting on what was unscript painting done. तो आपका यहाँ पर पाम लीव्स, इस तरह से आपका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन बी के अंदर, जिसको हिंदी में आप अनुभाग बी भी बोलते हैं। इसके अंदर हमसे शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है कि शिष्य की अपने गुरु, शिक्षक गुरु के प्रति अत्यधिक भक्ति अत्यंत पवित्र है और लालच और धन लाभ की सीमाओं से परे है, ठीक है जी। एक कलात्मक और सरल रचना में इस विशेषता को दर्शाने वाले डेक्कन स्कूल की पेंटिंग की पहचान करें और उसका वर्णन करें, ठीक है। तो इस तरह का खासियत बताते हुए कोई पेंटिंग है उसका पहचान करना है और उसके बारे में वर्णन करना है, ठीक है। जो यहाँ पर गुरु और चेले से संबंधित होता है, एक तरह से शिष्य और गुरु से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर उत्तर इस तरह से रहेगा आपका कि हजरत निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का ये हो जाएगा आपका पेंटिंग, और डिवाइन आर और हेलो ये हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से बता रखा है, वीडियो पॉज करके रीड आप कर सकते हैं। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों, इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। इसी क्वेश्चन में एक अथवा दे दिया है, एक चॉइस दे दिया है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला जो क्वेश्चन है इसको आप अटेंड कर सकते हैं। इसके अथवा में, इसके चॉइस में देखिए क्या क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि समृद्ध और सांस्कृतिक रूप से परिकृष्ट डेक्कन स्कूल महिलाओं को महान खिलाड़ी के रूप में प्रस्तुत करने में सफल रहा। ठीक है जी। अब यहाँ पर बात कर रहा है महिला सशक्तिकरण और खेलों के महत्व पर आधारित पेंटिंग की पहचान करनी है आपको और उसका वर्णन करना है। तो इस तरह से कर दीजिएगा। चांद बीबी पोलो खेलते हुए, सजाए गए घोड़े, डेक्कन स्कूल, प्रकृति का चित्रण, बाहरी दृश्य, महिलाओं का जीवन, इस तरह से आप यहाँ पर लिख सकते हैं बच्चों। ये क्वेश्चन इस साल का जो आपका सैंपल पेपर आया है ना, उसमें भी इस तरह का क्वेश्चन लिया गया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखिएगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर आपको इस प्रकार से लिखते हुए चलना है बच्चों। ओके, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन है कि दो प्रसिद्ध कलाकारों और भाइयों मंकू और नैनसुख ने पहाड़ी स्कूल में शैली को परिष्कृत करने के लिए लोगों को पैतरेबाजी करने में बहुत योगदान दिया। ठीक है जी। अपने शब्दों में लिखे कि वे परम भगवान कृष्ण को एक मित्र और आम व्यक्ति के रूप में चित्रित करने में कैसे सफल रहे। ठीक है, तो आपको अपने शब्दों में यहाँ पर लिख करके बताना है कि वे लोग जो थे यहाँ पर, जो कलाकार लोग थे, भैया मंकू और नैनसुख, इन्होंने जो भगवान कृष्ण जी है उनको एक मित्र के रूप में और आम व्यक्ति के रूप में कैसे चित्रित करने में ये सफल रहे, सक्सेसफुल रहे। जो नीचे दिए गए चित्रों में से किसी एक के संदर्भ में अपने सभी दोस्तों और परिवार की देखभाल करते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरह से लिखेंगे, ये इस तरह से दिया गया है कि गोपियों के साथ कृष्ण, तो आंसर होगा पीताम्बर, कृष्ण आकृति, वेशभूषा, हाथ जोड़ते मुस्कुराते हुए चेहरे, सशक्त और दिव्य प्रेम, आभूषण, इनमें से इस तरह से आप कोई भी तीन चार लिख सकते हैं। ठीक है, सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर आपको इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ, जब मैंने अपना बोर्ड एग्जाम दिया था 2019 के अंदर, तब मेरे पास ये सब्जेक्ट नहीं था, मैंने नाम भी नहीं सुना था कि पेंटिंग यानी फाइन आर्ट का कोई सब्जेक्ट भी होता है। लेकिन पिछले डेढ़ से दो सालों से मैं ये सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, तो जो भी मेरा एक्सपीरियंस है ये सब्जेक्ट पढ़ाने का, उस हिसाब से मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा बच्चों। बाकी आपसे भी मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आपने पूरे साल भर इस सब्जेक्ट को पढ़ा है, तो आप अच्छे से यहाँ पर हर एक क्वेश्चन को समझेंगे कि हाँ ये क्वेश्चन क्या कह रहा है और उसके आंसर को समझेंगे कि यहाँ पर आंसर क्या कहा जा रहा है। बाकी मेरी तरफ से मैं हंड्रेड परसेंट या हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको दूंगा समझाने में, ठीक है। अपनी तरफ से मैं कोई कमी नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। चलिए, इसी क्वेश्चन में आपको एक अथवा दे दिया है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला ये जो क्वेश्चन है इसको आप अटेंड कर सकते हैं। इसके अथवा में, इसके चॉइस में देखिए क्या क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि नंद यशोदा और कृष्ण स्वजनों के साथ वृंदावन जा रहे हैं, ठीक है। तो आप इसके बारे में ऐसे जिक्र कर सकते हैं, पीताम्बर, कृष्ण आकृति, वेशभूषा, है ना, इस तरह से यहाँ पर आप जिक्र कर सकते हैं। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर इस तरह से आपको लिखना है बच्चों।
इसके आगे देखिए चौथा क्वेश्चन हमारा इस तरह से है कि एकता ताकत है, जो एकता होती है, यूनिटी जो होती है, वो बहुत बड़ी ताकत होती है बच्चों, ये तो ज़ाहिर सी बात है। अजय पुरुष प्रकृति के साथ कुश्ती कर रहे हैं और राष्ट्र निर्माण में मानव श्रम के महत्व को प्रस्तुत कर रहे हैं, ठीक है जी। इनकी या इसकी संरचना और तकनीक के आधार पर इस कलाकृति का वर्णन करें। तो आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है बच्चों। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। इसी क्वेश्चन में एक अथवा दे दिया है कि ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला क्वेश्चन आप कर सकते हैं। इसका अथवा में देखिए क्या क्वेश्चन है कि अपने पाठ्यक्रम में शामिल ग्राफिक्स प्रिंट पर प्रकाश डालें जो गरीबी से घिरी अकेली रह गई महिला के दर्द और पीड़ा का प्रतिनिधित्व करता है। इस प्रिंट को इसके सौंदर्य के मानकों के आधार पर वर्णन करे या वर्णित करे। तो इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं, जैसे दीवारें, प्रिंट, खोखला चेहरा है कि नहीं, दर्द, पीड़ा, इस तरह से आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है बच्चों। इसके आगे चले तो यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन देखिए क्या है कि रंगों और तकनीक के प्रयोग के विशेष संदर्भों में नीचे वर्णित कलाकार द्वारा बनाई गई कलाकृति में प्रमुख भावनाओं को पहचाने और उनकी सराहना करें। यहाँ पर एक कलाकार ने जो कलाकृति बनाई है उसकी भावनाओं को पहचानना है और उसकी सराहना एक तरह से तारीफ करनी है, ठीक है। तो वो कौन सा है भैया? राजा रवि वर्मा जी का। यहाँ पर बलशाली है उनकी जो कलाकृति है, साथ ही साथ समुद्र देव पर क्रोध दिखाती है, भगवान राम जी को दिखाती है, बिजली और गरज बहती धोती यथार्थवादी चित्र हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इस तरह से आप यहाँ पर सराहना कर सकते हैं, ठीक है। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है बच्चों। इसी क्वेश्चन में एक अथवा है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला कर सकते हैं कि अबिंद्रनाथ टैगोर से रिलेटेड आपको बताना है। तो यात्रा का अंत, डॉक डार्क बैकग्राउंड हो गया, धोने की तकनीक हो गई, इस तरह से इनके संदर्भ में पेंटिंग्स वगैरह का आप जिक्र कर सकते हैं, कलाकृतियों वगैरह का। यहाँ पर आंसर भी आप देख सकते हैं इंग्लिश मीडियम में और क्वेश्चन भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, छठा क्वेश्चन कुछ इस तरह से है और आंसर आपको इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। बाकी मैं सारे क्वेश्चंस आपको दिखा दे रहा हूँ किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कैसे आंसर आपको लिखना है। मदर टेरेसा से रिलेटेड देखिए क्वेश्चन आ गया और उनके बारे में इस तरह से अमूर्त आंकड़े, बोल्ड लाइन्स, इस तरह से आपको जिक्र करना है बच्चों, ठीक है। चलिए परफेक्ट। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन सी के अंदर। सेक्शन सी में लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सातवें के ए में इस तरह से है कि राजस्थानी मिनिएचर पेंटिंग। देखिए राजस्थानी मिनिएचर स्टाइल वाला जो पेंटिंग है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक को पूरा कवर कर लीजिएगा, ठीक है। ये जो पेंटिंग है स्कूल ने पुरुषों और महिलाओं द्वारा जानवरों के प्रति मित्रता और सम्मान को सफलतापूर्वक प्रदर्शित किया है, ठीक है। ये जो राजस्थानी मिनिएचर पेंटिंग स्कूल है इसने पुरुषों और महिलाओं द्वारा यानी मेल और फीमेल दोनों के द्वारा ही जो जानवरों के प्रति मित्रता है और सम्मान है इसको अच्छे से दिखाया है कि हाँ किस तरह से जो पुरुष है और महिलाएँ हैं वो किस तरह से जानवरों के प्रति एक सम्मान के नज़रिए से देख रहे हैं, उनको उनको प्यार कर रहे हैं इस तरह से, है ना। तो पेंटिंग और उसके कलाकार का नाम आपको बताना है, उप विद्यालय और मध्यम और तकनीक बतानी है, विषय वस्तु बताना है और संरचना व्यवस्था आपको बताना है। तो आप इस तरह से यहाँ लिख सकते हैं आंसर कि मारू रागणी, है ना, साहिब दीन, मेवाड़ मानव आकृति, बाहरी रेगिस्तान, प्रेम साधारण सीमाएं, राजा और रानी, है ना। इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं। फिर चौगन खिलाड़ी, उनके बारे में यहाँ पर आप लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर आपको इस प्रकार से लिखते हुए चलना है बच्चों। इसी के बी में एक और क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लीजिए कि हम देखते हैं कि मुगल और प्रांतीय काल के लघु विद्यालय के कलाकार पेंटिंग बनाने में कुशल थे, ठीक है जी, जो एक पेंटिंग में बहुत अधिक आकृतियों को चित्रित करते थे। भैया वो लोग एक ही पेंटिंग के अंदर ना बहुत सारी आकृतियों को चित्रित कर देते थे, ठीक है। मुख्य आकृति के पूरक होते थे, उन्हें उचित महत्व दिया जाता था और आसपास की भीड़ के बीच खड़ा होता था। अपने अध्ययन के पाठ्यक्रम से मुगल या प्रांतीय काल के किसी एक प्रासंगिक पेंटिंग की पहचान करें जिसमें उपरोक्त विशेषताएं हों। अब देखिए इस तरह का जो क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है ना, इसमें आपको खुली छूट दे दी जाती है कि हाँ आपने जो पूरे साल भर पढ़ा है उसमें से कोई भी एक पेंटिंग के बारे में आपको यहाँ पर जिक्र कर देना है जिसके अंदर ये खासियत आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और बोल रहा है कि पेंटिंग का वर्णन अपने शब्दों में करते हुए उपरोक्त कथन की पुष्टि भी करनी है कि हाँ ये पेंटिंग इसी संदर्भ में है जो क्वेश्चन के अंदर बोला जा रहा है, ठीक है। तो आंसर इस तरह से लिखना है कि कृष्ण उठा रहे हैं गोवर्धन पर्वत, ठीक है, इस तरह से लिख देंगे। दारा शिकोह की बारात के बारे में आप यहाँ पर जिक्र कर देंगे बच्चों। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर इस प्रकार से लिखते हुए आपको चलना है बच्चों। आगे चलते हैं, अब सी में एक क्वेश्चन और है, यहाँ पर देखिए कि 20वीं सदी के मध्य में भारतीय कला के पुनरुत्थान पर एक निबंध लिखिए, आपके उत्तर में शामिल होना चाहिए। बंगाल कला का विकास और राष्ट्रवाद की भावना को बढ़ावा देने में इसकी भूमिका, ये आपके आंसर में शामिल होना चाहिए। स्वतंत्रता आंदोलन में भारतीय कलाकारों की भूमिका शामिल होनी चाहिए और हमारे राष्ट्रीय ध्वज का प्रतीकात्मक अर्थ भी शामिल होना चाहिए। तो आंसर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं और आंसर इस प्रकार से आपको लिखना है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर हमारा पेंटिंग का यानी फाइन आर्ट का सैंपल पेपर नंबर टू भी समाप्त होता है बच्चों। तो बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम और ऑल द बेस्ट सभी को। अच्छे से पेपर करना, डरना बिल्कुल भी नहीं है, फोड़ के आना एग्जाम के अंदर। जय हिंद।